Hello friends, cooking with Shabnam kitchen में स्वागत है आपका। आज की हमारी रेसिपी है मटर पनीर की सब्ज़ी, वो भी बिना काजू और मलाई की, बिल्कुल सिंपल तरीकों से। तो चलिए मटर पनीर बनाना स्टार्ट करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए हम लिए हैं एक के जी मटर 250 ग्राम पनीर, जिसे हम इस तरह से बड़ा बड़ा पीस में काट लिए हैं। सबसे पहले हम मटर का दाना निकाल लेते हैं। सारा मटर हम निकाल लिए हैं। तो अब हम सबसे पहले इस मटर को गर्म पानी में डालेंगे। पानी हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम डालेंगे ये मटर और थोड़ा सा नमक और इसे पाँच मिनट तक हम उबालेंगे, जिससे कि हमारा मटर बहुत सॉफ्ट हो जाएगा। जब तक हमारा मटर उबलता है तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई गर्म कर लिए हैं, इसमें हम डालेंगे तेल। और जब तक हमारा तेल गर्म होता है तो इधर हम मसाला मिक्स कर लेते हैं। मसाला के लिए हम लिए हैं हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप लाल मिर्च पाउडर कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर तीखा खाते हैं तो ज़्यादा लें। नमक छोटी चम्मच से दो चम्मच, एक चम्मच हल्दी, और इसे पानी डाल के हम मिक्स कर लेते हैं। और एक टमाटर, एक इंच अदरक और दो हरी मिर्च को हम मिक्सी में पीस के पतला पेस्ट बना लिए हैं। और दो प्याज जिसे हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। तेल हमारा गर्म हो गया तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, दो हरी मिर्च और ये कटी हुई प्याज अब हम डाल देते हैं। प्याज डालने के बाद हम पाँच से छः कली लहसुन जिसे हम थोड़ा सा चूर लिए हैं, इसमें डाल देते हैं। और प्याज को लाल होने तक हम इसी तरह भूनेंगे।
प्याज हमारा भुन गया है तो इसमें अब हम डाल देते हैं ये मसाला जो हम मिला के रखे थे। और थोड़ी देर इसे हम इसी तरह से भून लेते हैं। मसाला हमारा भुन गया तो इसमें अब हम डालेंगे टमाटर, अदरक और मिर्च का पेस्ट। इसे भी हम दो से तीन मिनट तक कुक कर लेंगे। इधर मटर चेक कर लेते हैं। मटर भी हमारा सॉफ्ट हो गया है तो हम गैस बंद कर देते हैं। और अब हम पनीर को फ्राई कर लेते हैं। पनीर हम सेलो फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और इसी तरह हम सारा पनीर फ्राई कर लेते हैं। इधर मसाला भी हमारा भून रहा है। सारा पनीर हम फ्राई कर लिए हैं। मसाला हमारा भुन गया है तो इसमें अब हम डाल देते हैं ये मटर, जिसे हम पानी से निकाल लिए थे। और साथ में ही डाल देते हैं ये पनीर। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी।
तीन चार मिनट तक इसे हम कुक कर लिए हैं और अब हमारा मटर पनीर बनके तैयार हो गया है। तो गैस हम बंद कर देते हैं और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देते हैं। और इसे मिक्स करके छोड़ देते हैं और इसे एक बर्तन में हम निकाल लेते हैं। और ये हमारा हरे मटर और पनीर की स्वादिष्ट सब्ज़ी तैयार है।